नमस्कार, आप देख रहे हैं gbn24 और मैं हूं आपके साथ प्रियांशी मिश्रा। स्वागत है आपका यूपी बुलेटिन में। बीसलपुर में ट्रैक्टर दुर्घटना में हुई एक किसान की मौत। कोतवाल क्षेत्र के ग्राम गोवलपतिपुरा निवासी शंकर लाल का पुत्र लोकेश कुमार मंगलवार की शाम को अपने ट्रैक्टर ट्रॉली में गन्ना भरकर किसान सहकारी चीनी मिल आपूर्ति करने गया था। वो अपने गन्ना तुलवाने के बाद ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर मंगलवार की रात लगभग 9 बजे अपने गांव वापस जा रहा था। वो नूरी भट्टे के आगे लिंक रोड पर जैसे ही पहुंचा, वैसे ही मार्ग के किनारे बने एक बड़े गड्ढे से सामने आ रही वाहन को बचाने के प्रयास में उसका ट्रैक्टर का पिछला पहिया उसमें चला गया। ट्रैक्टर असंतुलित हो गया और मार्ग से नीचे पलट गया। दुर्घटना में ट्रैक्टर चालक लोकेश दब गया और पूरी रात उसी के नीचे दबा रहा, जिसके बाद लोकेश की मृत्यु हो गई। शाहजहांपुर में सोते वक्त चाकू से गोद कर सपा नेता की हुई हत्या। शाहजहांपुर के थाना कटरा कस्बे के मोहल्ला सराया में मंगलवार को उस समय हड़कंप मच गया जब रात को सोते समय अज्ञात बदमाशों ने सपा नेता सरताज अहमद की उनके ही घर में घुसकर चाकुओं से गोदकर निर्मम हत्या कर दी। सपा के साथ हुई घटना की खबर जैसे ही नगरवासियों को मिली तो मोहल्ले वालों की भारी भरकम भीड़ उनके घर के बाहर जमा हो गई। जानकारी के अनुसार मृतक सपा नेता दवा का व्यापार करता था। मृतक सरताज अहमद समाजवादी पार्टी के निवर्तमान नगर अध्यक्ष थे। सपा नेता की हत्या की सूचना मिलते ही मीरानपुर कटरा थाना अध्यक्ष धीरेन्द्र गुप्ता आनन फानन में भारी पुलिस बल के साथ घटना स्थल पर पहुंचे। मृतक सरताज अहमद का शव उनके ही घर के बरामदे में पड़ा मिला। मऊ में बार काउंसिल के आह्वान पर अधिवक्ताओं ने किया विरोध प्रदर्शन। मंगलवार को न्यायिक कार्य करते हुए बार काउंसिल के आह्वान पर मधुबन तहसील के अधिवक्ताओं ने बांह पर काली पट्टी बांधकर सरकार की नीतियों के विरोध में प्रदर्शन करते हुए जमकर नारेबाजी की। इस अवसर पर मुख्य रूप से तहसील बार अधिवक्ता संघ अध्यक्ष धनंजय पांडे, संतोष तिवारी, तारिक जमील, वीरेंद्र यादव, बजरंगी पांडे, आनंद त्रिपाठी, मनोज कुमार सहित दर्जनों अधिवक्ता उपस्थित रहे। यूपी के बुलंदशहर के जवान की सिक्किम में हुई शहादत। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के रहने वाले सेना के जवान मोहम्मद इशाक खान 21 जनवरी को सिक्किम में शहीद हो गए थे। वो सेना की 8 राजपूताना राइफल बटालियन में तैनात थे। वे हवलदार के पद पर थे। 21 जनवरी को ड्यूटी के दौरान अचानक अटैक आया। तदुपरांत साथी सैनिक उसको सेना के अस्पताल लेकर गए, जहां पे डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
सेना के अधिकारियों द्वारा ये खबर उसके घर पर दी गई और पार्थिव शरीर को उसके गांव ले जाया गया और पूरे सम्मान के साथ उसका अंतिम संस्कार करते हुए श्रद्धांजलि दी गई।
कानपुर पुलिस को मिली बड़ी सफलता, मंदिर से चोरी करने वाले आरोपियों की हुई गिरफ्तारी।
कानपुर की पश्चिम जोन की पुलिस ने एक और घटना का खुलासा किया है। थाना बिठूर पुलिस ने प्रसिद्ध मंदिर मां पीताम्बरा देवी में हुई चोरी का खुलासा करते हुए डीसीपी पश्चिम विजय डुल ने बताया है कि मंदिर परिसर में 3 चोरों ने दरवाजों को काटकर देवी के आभूषण और जो भी कीमती सामान मिला उसे चुरा लिया था। इसके अतिरिक्त घटना में ही शामिल आरोपी, जो कि स्वर्णकार है, जिसके द्वारा आभूषणों को गलाने का काम किया गया था, उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। इस घटना का एक और साथी फहीम फरार है, जिसके ऊपर 50,000 का इनाम घोषित किया गया है। डीसीपी ने बताया कि घटना का सफल अनावरण करने वाली पुलिस टीम को पुलिस कमिश्नर द्वारा 50,000 का इनाम दिया जाएगा।
अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए gbn24 के साथ।